Hello and welcome back on Akhtar Academy. आज हम इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे कि जो हमारा आंसर शीट है उसको हम पी एक सिंगल पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करें और ये ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि बहुत सारे बीटेक वाले बच्चों ने क्या किया कि सिंगल पेज का फ़ोटो खींच के या सिंगल पेज का पीडीएफ करके वो ये सोच रहे थे कि एक एक करके हम पीडीएफ अपलोड करेंगे जैसे जीमेल में होता है। लेकिन नहीं, आपको मैंने पहले ही लेक्चर में, पहले वाले लेक्चर में मैंने बताया था कि जो भी आपका आंसर शीट है, जो भी पेजेस हैं अप्रोक्स twenty two twenty two pages, उसको आपको सिंगल पीडीएफ में कन्वर्ट करना है, देन आपको अपलोड करना है। क्योंकि अगर आप एक एक करके अपलोड करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ एक ही बार अपलोड करने का ऑप्शन आता है। दूसरा पेज अगर सिंगल सिंगल करेंगे तो दूसरा पेज आपका भी अपलोड नहीं कर पाएंगे। और ये बहुत सारे बीटेक वाले बच्चों के साथ हुआ। तो मैं डिप्लोमा वाले बच्चों का अभी एग्ज़ाम होना बाकी है, तो मैं उनके लिए यही सजेस्ट करूँगा कि ये वीडियो को आप पूरा देखिए और जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं वहाँ आप फ्रेंड्स सर्कल में शेयर कीजिए ताकि जो भी मिस्टेक्स होने वाले हैं आप उसे अवॉइड कर सकें। ठीक है, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए हम देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले हम जाएंगे गूगल प्ले स्टोर में और वहाँ से हमने बोला था कि डॉक स्कैनर जो मेड इन इंडिया है, मैं वही आपको सजेस्ट करूँगा। देखिए डॉक स्कैनर यहाँ पे दिख रहा होगा मेड इन इंडिया, तो आपको इसको डाउनलोड करना है। चूँकि हमारे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो हम यहाँ से कर लेंगे ओपन। अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं, एक तो आप फ़ोटो कैप्चर कर सकते हैं, दूसरा जो है अगर आपके पास फ़ोटो ऑलरेडी अगर कैप्चर्ड है तो आप यहाँ से उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ कि मेरे पास ऑलरेडी फ़ोटो कैप्चर्ड है तो हम उसको ही पीडीएफ में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो चलिए देखिए, मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ पे क्या दिख रहा है, नंबर ऑफ़ पेजेस दिख रहे हैं। तो हमें उसी ऑर्डर में सेलेक्ट करना है जिस ऑर्डर में हमारा पेज होगा। तो सबसे पहले हमने इसको सेलेक्ट किया तो ये हमारा पेज नंबर फर्स्ट हो, फर्स्ट होगा, second, third, fourth and fifth. हमने ये पांच पेज सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे शो कर रहा है डाउनवर्ड, डाउनवर्ड पे बॉटम पे हमने सेलेक्ट किया कितने, फाइव पेजेस, फाइव डन। तो उस पर हमने क्लिक किया, ये डन हो गया। और जैसे ही ये डन होगा तो आपको दो ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा, एक तो होगा मैनुअली और दूसरा होगा ऑटो। तो आपको ऑटो पे क्लिक नहीं करना है क्योंकि ऑटो पे क्लिक करेंगे तो कहीं से पेजेस क्रॉप हो जाते हैं, कहीं कॉर्नर से क्रॉप हो गया, कहीं हाफ साइड से क्रॉप हो गया। तो हमेशा मैनुअली आपको सेलेक्ट करना है। मैनुअली पे सेलेक्ट किया और कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। देखिए ये पेज जो है ऑटोमेटिक सेलेक्टेड दिखा रहा है एक ऑर्डर में, कहीं से क्रॉप नहीं है, क्लियर दिख रहा है। तो हमने यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। नेक्स्ट पे हमने जैसे ही क्लिक किया, यहाँ पे शो हो रहा है डाउनवर्ड पे वन ऑफ फाइव, तो यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर दिए, ये सही था हंड्रेड परसेंट। सेकेंड जो है ये भी पेज ऑलमोस्ट सही है, कहीं से अगर क्रॉप आपको दिखता है तो उसको एडजस्ट करना है। फिर हमने इस नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, टू ऑफ फाइव हो गया, दो पेज हमारा हो गया। अब उसके बाद फिर से नेक्स्ट पे हमने क्लिक किया तो ये थर्ड पेज भी क्लियर दिख रहा है, तो हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, थ्री ऑफ फाइव मतलब तीन पेज हमारा हो गया। अब नेक्स्ट पे क्लिक किया, फोर्थ पेज भी हमारा ठीक ठाक दिख रहा है, है ना, ऑटो सेलेक्टेड है एच कॉर्नर। तो हमने फिर से नेक्स्ट पे क्लिक किया, फोर ऑफ फाइव, चार हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक किया तो ये फिफ्थ पेज भी स्कैन हो गया, ठीक है। तो हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया, अब ये fifth of five of five यहाँ पे टिक यस का निशान शो हो रहा है, तो इस पे हम क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए आपको ओपन इन पीडीएफ, आपको किसमें ओपन करना है, ओपन इन पीडीएफ। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है, हमने उस पर क्लिक किया, क्या आ रहा है, create PDF for entire documents. तो हमें सारे डॉक्यूमेंट्स को जितने भी हमने अभी पीडीएफ में कन्वर्ट किया उसको पीडीएफ में क्रिएट करना है। तो हमने इंटायर पे क्लिक किया। अब ये यहाँ पे देखिए one two three four five up to five पे आ गया और इसकी साइज़ कितनी शो हो रही है, फाइव एट्टी एट के बी। ये है हमारे पीडीएफ की साइज़। और इस पे हम क्या करेंगे, अब इसको क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे हम शेयर पे और शेयर पे क्लिक करेंगे, शेयर एज अ पीडीएफ। तो हमने शेयर कर दिया और शेयर करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है कॉपी टू, कॉपी टू हम फाइल मैनेजर जो होता है उस पर हम कॉपी करने वाले हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे और ये हमारा हो गया इंटरनल स्टोरेज। और डॉक स्कैनर में हमने जाके इसको पेस्ट कर दिया और जो हमने पेस्ट कर दिया यहाँ पे शो हो रहा है न्यू डॉक। यहाँ से हम रीनेम कर लेंगे या वहीं पे रीनेम कर रीनेम कर लेंगे। हम क्या यहाँ पे कर लेते हैं, बैकअप कर लेते हैं। हमने क्या कर दिया, इसको रीनेम कर दिया बैकअप के नाम से, या जो भी आपका पेपर होगा उस नाम से आपने रीनेम कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया पीडीएफ कन्वर्ट। अब हम क्या करेंगे इसको कि यहाँ से हम बाहर आए और जाएंगे हम कहाँ पे, गूगल क्रोम ब्राउज़र पे, और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे डब्लू डब्लू या R G P V exam dot in. जैसे हमने इस पर क्लिक किया, ये हमारे पास ओपन हुआ, login to register, enrolment number डाला, पासवर्ड डाला और हम किस पे क्लिक कर दिए, साइन इन पे क्लिक कर दिए। जैसे ही हम साइन इन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या दिखाएगा, लॉगिन सक्सेसफुल, ठीक है, लॉगिन सक्सेसफुल हुआ। नेक्स्ट क्या शो होगा, जैसे लॉगिन सक्सेसफुल होगा वो हट जाएगा। उसके बाद आएगा चूज़ फाइल, यहाँ पे दिख रहा होगा क्या है, चूज़ फाइल। जैसे चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे तो आप रिडायरेक्ट होंगे फाइल मैनेजर में। वे ये दिख रहा है आपको फाइल मैनेजर, इस पर आप क्लिक करेंगे तो फिर से रिडायरेक्ट हो जाएंगे अपने इंटरनल स्टोरेज में। और यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपके फाइल्स होंगे वो आप पूरे आ जाएंगे। ये दिख रहा है, तो हम कहाँ चले आए, फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में क्लिक किए। उसके बाद हमने डॉक्यूमेंट्स को कहाँ सेव किया था, तो हमने सेव किया था डॉक स्कैनर में। कहाँ पे, ये डॉक स्कैनर में। तो हम डॉक स्कैनर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारा दिख गया ये बैकअप, और इसको हमने क्या कर लिया, यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। और सेलेक्ट करने के बाद ये आ गया एडोब डॉक स्कैनर, यहाँ डॉक्यूमेंट्स का नेम आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से सब्जेक्ट पूछेगा, उसमें प्रीवियस वाले में लिख रहा था सब्जेक्ट, तो हमने सब्जेक्ट डाला कंक्रीट एंड टेक्नोलॉजी। और उसके बाद सब्जेक्ट कोड यहाँ पे फिल करना आपको। उसके बाद अपलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या आपसे पूछ रहा है, हालांकि यहाँ पे एक स्पेलिंग मिस्टेक है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, you can not upload answer sheet for this paper again, are you sure to upload. देखिए ये इसलिए पूछ रहा है क्योंकि आपने एक बार ओके कर दिया तो ये अपलोडिंग में चला जाएगा और दूसरा आपको अपलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इसीलिए मैंने बोला था कि आपको एक सिंगल पीडीएफ में क्रिएट करना है, और यही मिस्टेक किया था बच्चों ने, क्योंकि एक पेज को अपलोड किया और उस उन्होंने ओके पे क्लिक कर दिया, इसको नहीं पढ़ा, और एक पेज अपलोड होने के बाद दूसरा पेज अपलोड करने का ऑप्शन ही नहीं आया। तो यही सबसे बड़ा मिस्टेक था। तो आपको याद रखना है, सिंगल पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। ओके पे हमने क्लिक कर लिया। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ दिख रहा है अपलोडिंग, है ना, ये अपलोडिंग हो रहा है। जैसे ही अपलोडिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आएगा option your answer sheet for this paper is uploaded successfully. ये हो गया, ओके पे हमने क्लिक किया। Then अब क्या क्या आ रहा है यहाँ पे देखिए, C E four double zero two uploaded. अब यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है, नो, नेक्स्ट क्या आ रहा है, no paper to upload for now. यही हो रहा था बच्चों के साथ, जब फर्स्ट पेपर अपलोड कर दिए, सेकंड के बाद ऑप्शन ही नहीं आ रहा, बच्चे परेशान कि सर हो क्या रहा है। तो जब मैंने पहले ही बोला था कि आपको सिंगल पीडीएफ में क्रिएट करना है, तो बच्चों ने वीडियो को क्या किया, स्किप करके देखा, तो यही प्रॉब्लम फेस करना पड़ा। तो मैं आ, सभी को यही बोलना चाहता हूँ कि जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उन सबको शेयर कर दें ये वीडियो, ताकि दोबारा कोई ऐसा मिस्टेक ना करे, ठीक है। तो ये था आज का हमारा लेक्चर। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much for watching.